Rose Tree दो चार और।
दोस्तों, आपको यहाँ पर एक चींटी दिखाई दे रही होगी और वो कुछ सवाल हल कर रही है। यह तस्वीर ली गई है आपकी एनसीईआरटी की कक्षा तीसरी की पुस्तक गणित का जादू के पार्ट नौ से। और यहाँ पर चींटी जो है वो रिक्त स्थान भर रही है, यानी फिल इन द ब्लैंक्स. तो चलिए उसकी मदद करते हैं। हमें जमा और गुना के चिन्ह का इस्तेमाल करना है, यानी use plus and multiply symbols. तो चलिए हम यह सॉल्व करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर दो गुना पांच बराबर है किसके? पांच का दो गुना, यानी पांच जो है वो कितनी बार जमा हो रहा है? दो बार, पांच जमा पांच। अब यह अगली लाइन देखते हैं। चार गुना अठारह किसके बराबर है? किसका कितने गुना? यानी कि अठारह का चार गुना, यानी कि यहां क्या हो रहा है, यहां पर अठारह जो है वो चार बार जमा हो रहा है, तो हम यहां पर अठारह को चार बार जोड़ देंगे। अब देखते हैं अगली लाइन, तीन गुना बीस जो है वो किसके बराबर है? किसका कितना गुना? बीस का तीन गुना, यानी बीस जो है वो कितनी बार जमा हो रहा है? तीन बार, तो बीस बीस बीस, तीन बार ये जुड़ जाएगा। अब देखिए यहाँ आठ गुना नौ किसके बराबर है? नौ का आठ गुना, यानी कि नौ जो है वो कितनी बार जुड़ रहा है? आठ बार। तो हम यहां लिख देते हैं नौ नौ, लेकिन ये तो केवल दो बार हुआ, अभी हमें छह बार और जोड़ना है, तो अगली लाइन में हम यहाँ पर और जोड़ देते हैं नौ को, नौ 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 और नौ, यानी कि कुल मिला के आठ बार नौ जो है वो जुड़ रहा है। तो दोस्तों हमने क्या किया, हमने प्लस और मल्टीप्लाई के चिन्हों का प्रयोग करके यहाँ पर मौजूद जो रिक्त स्थान है उनकी पूर्ति की। तो क्या अब आप कर सकते हैं इन रिक्त स्थानों की पूर्ति और बता सकते हैं कि यहाँ पर कौन सी संख्याएं आएंगी गुना और जमा के साइन के आसपास? सोचिए तो जरा।